हेलो फ्रेंड्स, मैं Megha balani आप सभी का वेलकम करती हूँ। और दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज जो हम हैं इंग्लिश का न्यू टॉपिक लेने वाले हैं। इससे पहले हमने मॉडल्स कर लिए थे, Tenses को समझा था, और जो Tenses हमने अब तक समझे थे उन सभी का काम और जितने भी हमने मॉडल्स देखे थे उन सभी का काम अब आने वाला है हमारे आने वाले टॉपिक पे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, एक सेकेंड ना, एक कॉल आ रही है उसे ले लेते हैं। हेलो हेलो हेलो, क्या आपको मेरी Voice आ रही है? हेलो हेलो हेलो, कट हो गया, किसी का कॉल था। चलो ठीक है, हम अपने टॉपिक पे आते हैं। मैंने यहाँ एक लाइन बोली, क्या आपको मेरी Voice आ रही है? तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है, Voice. अब Voice क्या होता है? Voice जो भी आप कह रहे हैं या जो भी आपके द्वारा किया जा रहा है या जो भी आपके ऊपर अप्लाई हो रहा है, यानी जो भी आपके ऊपर काम किया जा रहा है वो सभी क्या होती है, Voice होती है। तो सामने वाले को अपनी कोई बात कह रहे हो या आपके द्वारा कोई काम किया जा रहा है या आपके ऊपर कोई काम हो रहा है, उन सभी को हम Voice कहते हैं। तो समझते हैं Voice होता क्या है, इसको एक डेफिनेशन से समझते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले इसको हम डेफिनेशन से समझते हैं। तो देखिए Voice होता क्या है। Voice को अगर समझें तो Voice का मतलब होता है, पहले हम इंग्लिश में देख लेते हैं, उसके बाद उसका हिंदी ट्रांसलेशन में देखेंगे। तो voice is that form of a verb which show whether what is denoted by the subject does something और has something done to it. इसको हिंदी में भी देख लेते हैं, मैंने हिंदी में भी डेफिनेशन लिखी है आप सभी की सहूलियत के लिए। तो देखिए Voice जो है वो Verb का वह फॉर्म होता है जिससे पता चलता है कि सेंटेंस में जो है सब्जेक्ट कुछ कर रहा है या सब्जेक्ट पर ही कुछ घटित हो रहा है। अब इन दोनों बातों का क्या मतलब है कि सब्जेक्ट कुछ कर रहा है यानी सब्जेक्ट के द्वारा क्या काम किया जा रहा है, या सब्जेक्ट, जैसे हम कहते थे कि सब्जेक्ट क्या है। अब तक हमने जितने भी सेंटेंसेस देखे थे टेंस में, हम वहां पे क्या बात करते थे, सब्जेक्ट हमारा मेन होता था। हम सब्जेक्ट के साथ सारी चीजें कहते थे कि सब्जेक्ट के द्वारा ये किया जा रहा है, सब्जेक्ट ये है, सब्जेक्ट कोई काम कर रहा है, तो हम हमेशा सब्जेक्ट के लिए कहते थे। दूसरी लाइन इसमें ये लिखी हुई है कि सब्जेक्ट पर ही कुछ घटित हो रहा है, यानी दूसरा, दूसरी चीज क्या हो सकती है, सब्जेक्ट पर कुछ हो रहा है, सब्जेक्ट के ऊपर कुछ काम किया जा रहा है, तो उसमें भी हम किसको यूज करते हैं, Voice को यूज करते हैं। तो Voice जो भी आप कह रहे हो, जो भी आप कर रहे हो, उनको उस सामने वाली बात को बोलना ही क्या है, Voice, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, हिंदी में हम इसे वाच्य कहते हैं। आपका एक हिंदी का एक टॉपिक होगा वाच्य, वो Voice ही है। बस हाँ ये है कि हिंदी में थोड़ा सा डिफरेंस क्या है, वहाँ पे तीन तरह के वाच्य होते हैं, इंग्लिश में आपके दो ही होते हैं। तो इन्हीं के आधार पर सब्जेक्ट और सब्जेक्ट क्या करता है और सब्जेक्ट पर क्या घटित होता है, इन दोनों के आधार पर Voice को टू टाइप्स में बांट दिया। अब वो टू टाइप्स कौन कौन से थे, पहला था Active Voice और दूसरा था Passive Voice. अब ये Active Voice और Passive Voice क्या है, इसको मैं आपको एक एग्जांपल से समझाती हूँ, ठीक है। ये देखिए मेरे पास है एप्पल। अब मैं इस एप्पल को खाने वाली हूँ, बिल्कुल खाने वाली हूँ, और इसी से आपको समझाऊंगी कि कैसे मैंने एक चीज को या जो भी मैंने किया है उन दोनों में क्या डिफरेंस है। अगर मान लो मैं इस एप्पल को खाती हूँ, खा के दिखा देती हूँ, ठीक है, इसको अब रख देते हैं। अब मैंने कहा मैं एप्पल खा रही हूँ, एक बात तो मैंने ये कह दी, इसको मैं लिख देती हूँ, ठीक है, मैं एप्पल खा रही हूं, ठीक है। और दूसरी बात मैं कह रही हूं मेरे द्वारा एप्पल खाया जा रहा है, ठीक है। दूसरी लाइन मैंने क्या बोली, मेरे द्वारा एप्पल खाया जा रहा है, ठीक है। अब मैंने दोनों लाइनें जो बोली हैं उन दोनों लाइनों का क्या मतलब चेंज है। पहले मैं कह रही हूं मैं एप्पल खा रही हूं, तो यहां पर एक चीज है। दूसरी बार मैंने कहा मेरे द्वारा एप्पल खाया जा रहा है, तो दोनों में मैं बात जो कह रही हूं वो बात तो कह रही हूं मैं क्या, एक ही कह रही हूं, लेकिन बोलने के समय मेरा तरीका थोड़ा सा चेंज है। अब मैं किसी और चीज पे फोकस कर रही हूँ, वो फोकस क्या कर रही हूँ, देख, देखो यहां पर मैं कह रही हूँ मैं, यानी मैं यानी कि सब्जेक्ट, मेरे द्वारा कोई काम किया जा रहा है। पहले पॉइंट पे हम जिसे कहते हैं Active Voice, जिसको हमने अब तक टेंस में समझा था कि जब भी हम टेंस करते थे तो हम हमेशा क्या कहते थे, जो भी सब्जेक्ट होता था उसको मेन हीरो बनाते थे कि सब्जेक्ट ही है जो हमारा सारा काम करने वाला है। लेकिन Voice में क्या हो गया, Voice में हम एक बात को दो तरीके से बोल सकते हैं। वही दो तरीके मैंने यहाँ लिख दिए। पहले मैं कह रही हूँ मैं एप्पल खा रही हूँ, दूसरी बार मैंने कह दिया मेरे द्वारा एप्पल खाया जा रहा है, यानी काम तो क्या हो रहा है, एप्पल खाने का ही हो रहा है, सिर्फ तरीका चेंज है। वो तरीका चेंज क्या है, पहले मैं सब्जेक्ट को प्रेफरेंस दे रही हूँ, सब्जेक्ट को महत्व दे रही हूँ, सब्जेक्ट ही मेरा सारी चीजें करने वाला हीरो है, यानी कि मेरे बारे में कही जा रही है, मैं हीरो तो नहीं हूँ, हीरोइन हूँ। और दूसरे वाले में कहा जा रहा है मेरे द्वारा एप्पल खाया जा रहा है। अब यहाँ पे मैं, मैं जो हूँ मैं इंपॉर्टेंट नहीं हूँ, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि ये जो एप्पल है ना वो खाया जा रहा है, एप्पल के ऊपर फोकस है। मेरे द्वारा मैं फोकस नहीं हूँ, मेरे द्वारा काम क्या किया जा रहा है, काम जो किया जा रहा है वो इंपॉर्टेंट है, और वो काम क्या है, एप्पल खाने का। तो एप्पल यहाँ पे मेरा हीरो है। तो एप्पल क्या हो गया, एप्पल अगर आप इसको फाइंड करोगे, अगर देखोगे तो एप्पल एक ऑब्जेक्ट है। तो यही डिफरेंस है एक्टिव में और Passive Voice में कि Active Voice में हम सब्जेक्ट को ज़्यादा महत्व देते हैं, सब्जेक्ट को ही पहले रखते हैं। जो अब तक हमने जितने भी टेंस में देखा है, पढ़ा है, वो सभी क्या है, हमारा Active Voice है। और Passive Voice क्या होता है, जहां पर हम सब्जेक्ट की जगह हमारा जो पीछे जो ऑब्जेक्ट होता है उसको उठा के पहले रख देते हैं, उसको हीरो बना देते हैं कि तू हीरो है, सारी चीजें तेरे ऊपर डिपेंड होंगी, तब हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं और वो हमारा होता है Passive Voice. ठीक है, अब अगर मैं इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करती हूँ तो इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के बाद इसके रूल्स बताऊंगी कि यहाँ पे मैंने क्या रूल्स अप्लाई किए। ठीक है, तो सबसे पहले अगर मैं, मैं एप्पल खा रही हूँ, इसको अगर मैं लिखूंगी इंग्लिश में तो आई, अब ये चीज जो है फर्स्ट ट्रांसलेशन है वो आपको आता होगा क्योंकि हम टेंस सीख चुके हैं। तो हम लिखते हैं I am eating an apple. ठीक है, और दूसरा जो सेंटेंस है उसको मैं ट्रांसलेट करती हूँ, लेकिन उसके रूल्स क्या अप्लाई हुए हैं वो हम आने वाले अभी हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो मेरे द्वारा एप्पल खाया जा रहा है, यहाँ पे लिखा जाएगा, जो मेरा सब ऑब्जेक्ट है उसको लेते हैं एप्पल, तो an apple is being eaten by me. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने दो सेंटेंस लिखे हैं। पहले सेंटेंस को हमें आता है जो हम टेंस में पढ़ चुके हैं, दूसरा सेंटेंस में क्या रूल्स अप्लाई हुए हैं, बात तो हम सेम ही कह रहे हैं, दोनों बातों में हमने चेंज नहीं किया है। आपको भी ये ध्यान रखना है, अगर हम एक्टिव से पैसिव बना रहे हैं तो आपको जो बोल रहे हो वो चीज तो वही रखनी है, सिर्फ आपका तरीका चेंज होगा, वो तरीका ये रहा। अब इसमें क्या रूल्स अप्लाई हुए हैं, क्या करना है, इन्हीं को हम पढ़ने वाले हैं। तो पढ़ते हैं। देखो, सबसे पहले अगर हम Voice की बात करें तो Voice में Active Voice की डेफिनेशन क्या होती है उसको देख लेते हैं। तो Active Voice में क्या होता है, Active Voice वाक्यों में कर्ता, मतलब कि जो सब्जेक्ट है हमारा, जिस जैसे मैंने कहा था मैं, मेरे बारे में बात की जा रही थी, तो सब्जेक्ट जो होता है उसको प्रमुखता दी जाती है। ये कहा जाता है कि सब्जेक्ट जो है तुम ही हीरो हो, सारी चीजें तुम्हारे ऊपर ही है, सब्जेक्ट को ही प्रधानता मिलती है। और कर्ता जो होता है वो एक्टिव होता है, यानी जो काम करने वाला है वो बहुत, उसको एक्टिव कहा जाता है, इसलिए उसे Active Voice कहा जाता है, क्योंकि सारा काम जो है करने वाला वही है। इंग्लिश में देखिए इसकी definition, in active voice the subject performs the action expressed by the verb. यही चीज कही जा रही है जो ऊपर कही जा रही है कि Active Voice में क्या होता है, जो सब्जेक्ट होता है वो क्या परफॉर्म कर रहा है वो बताया जाता है, ठीक है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो देखो, ही सिंग्स अ सॉन्ग, वह गाना गाता है। हमने अभी अभी सारी चीजें जो टेंस में है वो सारी पढ़ी थी। यहाँ पे हमारे टेंस भी रिवाइज्ड होंगे कि जो हमने पढ़ा था वो सारी चीजें आएंगी, क्योंकि Active Voice में अगर कोई सेंटेंस होगा आपको उसको Passive Voice में कन्वर्ट करना होगा, तो Active Voice के जितने भी सेंटेंस होंगे वो आपके टेंस होंगे जो आपने पढ़ रखे हैं। तो टेंस की जिसको अंडरस्टैंडिंग अच्छे से होगी वो इन चीजों को समझ पाएगा। तो देखिए, ही सिंग्स अ सॉन्ग, वह गाना गाता है। अब यहाँ पे जो ही है ये क्या है, हमारा सब्जेक्ट है। सिंग्स क्या है, हमारी Verb है। ए सॉन्ग क्या है, हमारा Object है, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखते हैं Passive Voice की डेफिनेशन क्या है। वैसे हमें समझ में आ गया कि Passive Voice होता क्या है, जहां सब्जेक्ट को नहीं Object को प्रेफरेंस दी जाती है। Object को कहा जाता है कि तू भाई तुम ही हीरो हो, तुम्हें ही आगे आना है। तो उसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Passive Voice में क्या होता है, जो कर्ता होता है, जो हमारा सब्जेक्ट होता है, उसकी प्रमुखता नहीं होती है, बल्कि किसकी होती है, Object की होती है। जो हमारा Object है उसको कहा जाता है कि सारा काम तुम्हारे ऊपर है। वाक्य Object से शुरू होता है, ठीक है, एवं Verb Passive Voice में होती है। जो वाक्य होता है वो शुरू किससे होता है, हमारे Object से होता है, और जो हमारी Verb होती है उसको हम पैसिव में रखते हैं। कैसे, इसको सेंटेंस से देखेंगे कि in passive voice the subject receive the action expressed by the verb. Passive voice में क्या होता है, जो भी सब्जेक्ट होता है वो रिसीव करता है जो भी एक्शन हुआ है। जहां हम पहले सब्जेक्ट के द्वारा कोई काम किया जाता था, यहाँ पर सब्जेक्ट के ऊपर कोई काम किया जा रहा है, यानी काम का प्रभाव जो है वो किस पे पड़ रहा होगा, अब सब्जेक्ट पे पड़ रहा होगा। पहले जितने भी हमने Active Voice देखे थे वहां क्या होता था, हम जो भी काम करते थे उसका प्रभाव किस पे पड़ता था, हमारे Object पे पड़ता था। लेकिन Passive Voice में कहानी उल्टी हो जाएगी। कहानी कैसे उल्टी होगी, अब होगा जो Object है वो तो हीरो बन के आगे आ जाएगा और जो सब्जेक्ट है वो एज अ Object आ जाएगा, और जो भी काम हो रहा होगा यानी Verb के द्वारा जो भी काम किया जा रहा होगा वो किस पर, वो उसका प्रभाव किस पे पड़ रहा होगा, अब हमारे सब्जेक्ट पे। जैसे एप्पल जो खाया जा रहा था उसका प्रभाव किस पे पड़ रहा था, मेरे द्वारा, तो माए पे था ना, <clears throat> मेरे द्वारा पे पड़ रहा था, तो वो चीज क्या हो गई, हमारी Passive Voice हो गई। चलो अब देखते हैं इसके सेंटेंस को। तो फॉर, इसका एग्जाम्पल देखो, अगर लिखा है ही सिंग्स अ सॉन्ग, ये जो सेंटेंस है ये कैसा दे रखा है, ये Active Voice दे रखा है, अभी अभी हमने देखा था, तो ये है एक्टिव, ठीक है। दूसरा सेंटेंस जो है वहां क्या लिखा है, a song is sung by me, गाना जो है वो उसके द्वारा गाया जा रहा है। अब यहाँ देखो रूल्स, अभी हमको कुछ रूल्स, मैं अभी आपको ये नहीं बताऊंगी किसमें क्या रूल्स लगा है, कौन सी Verb लगी है, जहां जहां पे जो जो टॉपिक आएगा उस उसको क्लियर करते जाएंगे, रूल्स को समझते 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 फिर हम करेंगे एक्सरसाइज, ठीक है। तो आज हम सिर्फ रूल्स पढ़ने वाले हैं। जैसे एक गेम को समझने के लिए हमको रूल्स पढ़ने होते हैं, वैसे ही हम Passive Voice को समझने के लिए रूल्स समझेंगे कि रूल्स क्या अप्लाई होते हैं। उसके बाद हम देखेंगे सेंटेंस में किस तरह से Active Voice को Passive Voice में चेंज किया जाता है। तो देखो यहाँ पे क्या करना है, हमें पता है ही जो क्या था अभी सब्जेक्ट था, सिंग्स क्या था? Verb था। और सॉन्ग क्या था? ऑब्जेक्ट था। यही बेसिक स्ट्रक्चर भी होता है। अब यहाँ पे क्या किया गया है, Passive Voice ने कहा है कि ऑब्जेक्ट को प्रमुखता देनी है, तो हमारा ऑब्जेक्ट कौन है? ए सॉन्ग। इसको उठा के हमने यहाँ लगा दिया। अब जो ए सॉन्ग है वो क्या है, अब हमारा सब्जेक्ट का काम करेगा, किसमें? Passive Voice में। तो अ सॉन्ग, बाकी की चीजें क्या हैं, कैसे रूल्स लगे हैं, वो स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। अभी सिर्फ एक कंसेप्ट समझ रहे हैं कि ऑब्जेक्ट को उठा के हम कहाँ लगाते हैं, सेंटेंस में सबसे पहले लगाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो गया, ए सॉन्ग जो है वो हमारा सब्जेक्ट बन गया, Verb हमारी संग हो गई जो सिंग की होती है। नेक्स्ट है, इसके बाद हमने एक हिम लिखा है। ये हिम क्या है, ये ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या है, इसको भी आगे समझेंगे। ठीक है, अभी हमको सिर्फ एक चीज समझनी है कि हमें क्या करना है, ऑब्जेक्ट को उठा के सब्जेक्ट पे लगाना है। तो ये चीज समझ में आ गई, एक्टिव और पैसिव क्या होता है वो समझ में आ गया। अब इसके रूल्स देखते हैं। इसके रूल्स जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक जनरल रूल्स होते हैं, एक स्पेसिफिक रूल होते हैं। जनरल रूल्स ऐसे होते हैं जो सभी चीजों के लिए अप्लाई होंगे, सारे सेंटेंस में अप्लाई होंगे। स्पेसिफिक रूल में क्या होगा, कुछ अलग कंडीशन होंगी, कुछ अलग तरीके होंगे, जहां पर आपको जनरल रूल्स के साथ साथ कुछ स्पेशल रूल जो होंगे वो भी फॉलो करने पड़ेंगे। तो आज जो हम हैं जनरल रूल्स की बात करेंगे, क्योंकि पहले जनरल रूल्स को अच्छे से समझ लेंगे, उसके ऊपर हम सेंटेंस बनाना भी सीखेंगे, फ्रेम करना सीखेंगे, कैसे एक्टिव से हम पैसिव लेते हैं, उसके बाद हम स्पेसिफिक रूल चलेंगे, क्योंकि जब जर्नल अच्छे से क्लियर हो जाएगा तभी हम स्पेशल कर पाएंगे ना। तो चलो बढ़ते हैं। जनरल रूल्स में सबसे पहला रूल क्या है, सबसे पहला रूल है कि एक्टिव सेंटेंस का ऑब्जेक्ट पैसिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के स्थान पर रखा जाता है। ये हमने अभी अभी समझा था कि जहां पे भी जो सब्जेक्ट है, एक्टिव में जो सब्जेक्ट है उसको तो ले जाते हैं पीछे ऑब्जेक्ट में, और जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसको हम ले आते हैं सब्जेक्ट की जगह। तो पहली चीज ये है। एग्जाम्पल देखते हैं, आई राइट अ लेटर, मैं पत्र लिखता हूँ। तो ये तो हमारा क्या है, Active Voice में है। इसी का अगर हमें पैसिव बनाना है तो पहली चीज, हम जो पहला रूल है, पहला रूल क्या है, आपको करना क्या है, जो भी आपका ऑब्जेक्ट है, अब देखो यहाँ पे आई जो है वो हमारा सब्जेक्ट है, ये हमारी Verb है और ये है हमारा ऑब्जेक्ट। तो अ लेटर जो है वो हमारा ऑब्जेक्ट है, तो उसको उठा के कहाँ लगा देंगे, सेंटेंस में पहले ए लेटर। बाकी सारी चीजें क्या है उनको समझते जाएंगे। अभी हमने सिर्फ ये समझा कि जो अ लेटर है ये हमारा अब बन गया Passive Voice में सब्जेक्ट, जो कहाँ Active Voice में ऑब्जेक्ट था उसको उठा के हमने सब्जेक्ट में लगा दिया। तो पहला रूल बहुत ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं, सेकंड रूल को देखते हैं कि सेकंड रूल क्या कहता है। तो सेकंड रूल है, Passive Voice में जो Verb की थर्ड फॉर्म होती है वो प्रयुक्त होती है, और उससे पहले is, am, are, was, were और बीइंग, बीइंग का प्रयोग किया जाता है जो टेंस के अनुसार होता है। तो यहाँ हमको एक चीज समझनी है, वो चीज ये समझनी है कि जब भी हम एक्टिव से पैसिव में बनाते हैं तो हमेशा Verb की थर्ड फॉर्म ही ली जाती है। इस बात को हमेशा ध्यान रखना है कि Verb की क्या लेनी है हमको, थर्ड फॉर्म लेनी है बस। बाकी की चीजें क्या हैं, ये is, am, are, was, were, being, being, ये जो भी चीजें हैं ये टेंस के अनुसार चेंज होती हैं।
अभी हम टेंस के अकॉर्डिंग भी समझेंगे तब इस चीज़ को और अच्छे से क्लियर समझेंगे कि कब कैसे क्या यूज़ करना है। अभी सिर्फ एक बात ध्यान रखनी है हमको कि हमने पहला रूल पढ़ा था, हमें जो ऑब्जेक्ट है उसे एज अ सब्जेक्ट बनाना है। दूसरा क्या करना है, Verb की थर्ड फॉर्म लगानी है। ठीक है, एक सेंटेंस से देख लेते हैं जो अभी अभी हमने सेंटेंस देखा था कि आई राइट अ लेटर, ये क्या था हमारा पूरा Active Voice था, जहाँ पे ये सब्जेक्ट था, ये Verb और ये ऑब्जेक्ट। हमने ऑब्जेक्ट की कहानी समझ ली कि ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की तरह लग-, लगाना है। अब ये बचा था क्या, हमारी Verb. अब Verb को क्या करना है, Verb की थर्ड फॉर्म लगानी है। तो राइट की थर्ड फॉर्म क्या होती है, राइट रॉट रिटर्न, तो हमने यहाँ पे रिटर्न लगा दिया। इसके आगे ये इज लगा है, ये टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता है, वो अभी हम टेंस के जब रूल समझेंगे तब उसको और क्लियर समझेंगे। अभी हमको सिर्फ ये चीज़ समझनी है कि Verb की थर्ड फॉर्म यूज होनी है। ठीक है, Verb की थर्ड फॉर्म ये भी क्लियर हो गया। रूल नंबर टू हो गया। अब देखते हैं रूल नंबर थ्री। रूल नंबर थ्री क्या कहता है, रूल नंबर थ्री कहता है पैसिव में सब्जेक्ट के अनुसार Verb लगानी होती है। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर होगा तो Verb भी हमको सिंगुलर लगानी है, और सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो हमें Verb भी प्लूरल लगानी है। ये चीज़ हमको पता है कि जब भी हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो जैसा हमारा सब्जेक्ट होता है हमें वैसे ही हमारी Verb लगानी है। तो सेम Passive Voice में भी यही करना है। आपको आपके स-, Active Voice में कोई सेंटेंस दे रखा होगा तो उसके सब्जेक्ट के अनुसार Verb लगी होगी, लेकिन जब आप Passive Voice बनाएंगे और अपने ऑब्जेक्ट को एज अ सब्जेक्ट लगाओगे तो आपको जो Verb लेनी है वो आपके जो ऑब्जेक्ट जो आपका सब्जेक्ट बन गया है उसके अकॉर्डिंग लगानी है, ना कि पहले वाले के अकॉर्डिंग। तो ये ध्यान रखना है, जो ऑब्जेक्ट था हमारा वो अब सब्जेक्ट बन गया है तो उसके अकॉर्डिंग ही Verb लगानी है। यानी जब भी आप सेंटेंस देखोगे कैसा भी हो, चाहे वो एक्टिव हो चाहे पैसिव हो, आपका जो सब्जेक्ट है आप उसके अकॉर्डिंग ही क्या लगाओगे, Verb लगाओगे। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए एग्जाम्पल क्या दे रखा है, दे रखा है she is helping the students, वह क्या करती है, छात्रों की मदद कर रही है। अब यहाँ देखो मेरा जो सब्जेक्ट है वो शी है, ये Verb है और ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। मैंने क्या लिखा था, इज हेल्पिंग लिखा है, क्योंकि शी जो थी वो एक गर्ल थी, एक थी, उसके लिए मैंने इज लगाया। ठीक है, यहाँ पे अब जब मैं इसका पैसिव बना रही हूँ, एक्टिव से पैसिव बना रहे हैं, तो पैसिव बनाने के समय क्या किया है मैंने, पैसिव के समय ये जो द स्टूडेंट्स है इसको मैंने यहाँ लिख दिया। यहाँ ध्यान ये देना है कि Verb कौन सी लेनी है। अब ये द स्टूडेंट्स है, जो छात्र हैं, वो एक तो नहीं है, बहुत सारे हैं। अगर बहुत सारे हैं तो हमें क्या करना होगा, हमें हमारी Verb जो है हमारे सब्जेक्ट के अनुसार चेंज करनी होगी। तो अब मैं यहाँ इज नहीं लगाऊंगी, अब हम यहाँ लगाएंगे आर, क्योंकि स्टूडेंट जो है वो बहुत सारे हैं, प्लूरल हैं। तो Verb अगर हमारी प्लूरल, सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो Verb भी कैसी होगी, प्लूरल ही, प्लूरल ही होगी। ठीक है, तो हमने लगा दिया the students are being helped by her.
तो तीसरा कंसेप्ट क्या है, तीसरा रूल है हमारा कि Verb हमेशा आपको आपके सब्जेक्ट के अनुसार लगानी है। एक्टिव में जैसा सब्जेक्ट था वैसे ही हमने Verb लगाई थी। अगर पैसिव बना रहे हैं तो पैसिव में जो आपका सब्जेक्ट उठ के आ रहा है तो आप उसके अकॉर्डिंग ही Verb लगाएंगे। ये चीज़ ध्यान रखेंगे क्योंकि इस चीज़ में बहुत गलती होती है। हम इज ऊपर देख के एज इट इज इज लगा देते हैं, सब्जेक्ट पे ध्यान नहीं देते हैं। तो सब्जेक्ट आपको देखना है, जो आपका ऑब्जेक्ट है जिसको आपने अब सब्जेक्ट बना दिया है तो आपको उसकी Verb भी ध्यान रखनी है, ठीक है। ये हो गया हमारा तीसरा रूल। अब समझते हैं चौथा रूल क्या है। फोर्थ रूल है हमारा। फोर्थ रूल क्या कह रहा है? फोर्थ रूल कह रहा है कि एक्टिव सेंटेंस के सब्जेक्ट को पैसिव सेंटेंस के Verb का एजेंट बना दिया जाता है। अब ये एजेंट क्या होता है? अब तक हमने क्या देखा, जो भी ऑब्जेक्ट था उसको सब्जेक्ट में ले लिया, फिर Verb की थर्ड फॉर्म ले ली, उसके बाद हमने क्या दे दिया कि जो भी Verb होगी उस जो भी सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग आपको Verb लगानी है। फोर्थ रूल कह रहे हैं कि जो सब्जेक्ट है ना, अब उसको भी तो उठा के कहीं रखोगे, तो सब्जेक्ट को उठा के हमें कहाँ लगाना है, अब उसको ले जाना है ऑब्जेक्ट की जगह। और यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो क्या काम कर रहा होगा, एक एजेंट का काम कर रहा होगा। एजेंट मतलब क्या होता है, किसी के द्वारा कोई काम किया जाता है। जैसे हम बैंक में या कहीं भी हम कोई पॉलिसी करवाते हैं या कुछ भी करवाते हैं तो हम एक एजेंट रखते हैं ना, वो एजेंट किस लिए रखते हैं कि हमारा कोई काम किया जा रहा है उसके द्वारा, ठीक है। तो वो जो है वो क्या है, वो हमारा एक एजेंट है जो भी हमारे द्वारा काम किया जा रहा है उसके संबंध में। तो एजेंट जिसको हम सब्जेक्ट कहते हैं, तो यहाँ पे क्या करते हैं, जो सब्जेक्ट है उसको कहाँ लगा देते हैं, एज अ एजेंट पीछे लगा देते हैं। जो काम करता है किसका, जो भी Verb होती है उसके लिए एजेंट होता है, यानी काम जो भी किया जा रहा है वो घटित किस पे हो रहा है, प्रभावित हो रहा है हमारे सब्जेक्ट पे। तो एक्टिव सेंटेंस में ये होता है। Passive Voice में सेंटेंस से पहले मुख्यतः बाय का प्रयोग किया जाता है। और Passive Voice में क्या करते हैं, जो भी आप काम कर रहे हैं, जो भी आप किया जा रहा है, तो उसमें आपको सब्जेक्ट से पहले क्या लगाना होता है, बाय लगाना होता है। यहाँ एक बात ध्यान रखिए, यहाँ लिखा है मैंने मुख्यतः। मुख्यतः जब भी कहीं किसी जगह आ जाता है मुख्यतः, सामान्यतः, वहां पर क्या होता है, किसी भी चीज के हंड्रेड परसेंट के चांस नहीं होते। आप ये नहीं कह सकते कि ऑलवेज आप क्या लगाएंगे, बाय लगाएंगे, नहीं, आपको देखना होगा बाय कब लगना है। जैसे मान लो कभी कुछ ऐसी चीज होती है, ऐसा कोई काम होता है जहां पे आपको अंडरस्टूड होता है कि ये काम इसके द्वारा किया जा रहा है, तब हम सब्जेक्ट नहीं लगाते हैं, ना ही हम बाय लगाते हैं, हम Passive Voice का सेंटेंस बना के उसे फुल स्टॉप से समाप्त कर देते हैं। जैसे मान लो आ, कहा जाता है कि पुलिस के द्वारा चोर को पकड़ा गया या उसे अरेस्ट किया गया, तो यहाँ पे ये पता है कि चोर को अरेस्ट तो कौन करेगा, पुलिस ही करेगी। हम उसे ज़्यादा से ज़्यादा मार देंगे, पीट देंगे, ठीक है, ये सारी चीज़ें कर देंगे, लेकिन अरेस्ट करने का जो अथॉरिटी है वो किसके पास है, पुलिस के पास है। पुलिस ही उसके साथ जो अरेस्ट करने का काम जो है वो पुलिस ही करेगी। तो जब भी ऐसी चीज़ें होती हैं जहां आपको सब्जेक्ट अंडरस्टूड होता है कि करने वाला ये ये भी कोई भी व्यक्ति है, तब हम बाय को नहीं लेते हैं। जैसे मान लो आ जाता है समवन, एवरीवन, समबडी, इस टाइप के जो वर्ड्स होते हैं हम इनके साथ क्या करते हैं, हम इनके साथ बाय नहीं लगाते हैं, हम सीधा Passive Voice का सेंटेंस बनाते हैं और वहीं पे ही स्टॉप कर देते हैं। बाय लगा के सब्जेक्ट को लिखने की नीड नहीं होती है। कब? जब कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जहां आपको पता होता है कि सामने करने वाला जो है वो कौन है, हमें पता है, हम जानते हैं उसके लिए। लेकिन हाँ, अगर आप लगा भी देंगे, जैसे मान लो पुलिस के लिए लगा भी देंगे तो चलेगा। समवन, समबडी, एवरीवन, ये सारे इन सभी चीज़ों के साथ हम बाय को नहीं लेते हैं, ठीक है। तो रूल नंबर फोर भी हमको समझ में आ गया कि रूल नंबर फोर में क्या करना है, सब्जेक्ट से पहले बाय लगाना है और सब्जेक्ट कैसा काम कर रहा होगा, एजेंट का काम कर रहा होगा। फिफ्थ इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए, आई राइट अ लेटर, ये है हमारा Active Voice में। अभी तक मैंने एक ही सेंटेंस लिया है ताकि हम उस सेंटेंस के हर एक पार्ट को समझ सकें। तो यहाँ पे भी क्या है, ये सब्जेक्ट है, ये Verb है, ये ऑब्जेक्ट है। हमने ऑब्जेक्ट को समझ लिया, हमने Verb को समझ लिया, अब बारी है किसकी, सब्जेक्ट की। तो सब्जेक्ट कहाँ जाएगा, एजेंट की तरह जाएगा। एजेंट की तरह जाएगा तो क्या आ गया, बाय मी। अब ये मी क्या है, इसको आगे समझेंगे, ये मी कैसे बना है, आई का मी कैसे बन गया है, इसको समझेंगे। तो बस अभी हमें क्या समझना है कि बाय लगा के हम सब्जेक्ट को लिखते हैं, ठीक है। चलिए, तो आई थिंक फोर्थ जो हमारा रूल है वो भी समझ में आ गया। अब बढ़ते हैं फिफ्थ रूल पे कि फिफ्थ रूल क्या है। देखिए, फिफ्थ रूल में अगर हम समझें तो फिफ्थ रूल कहता है कि प्रोनाउन का प्रयोग जब सब्जेक्ट के रूप में किया जाता है तब यह नॉमिनेटिव केस यानी कि कर्ता कारक में बदलता है, और जब इसका प्रयोग हम ऑब्जेक्ट के रूप में करते हैं तो ये ऑब्जेक्टिव केस यानी कि क्या, ऑब्जेक्टिव केस जिसमें हम ऑब्जेक्ट को प्रेफरेंस देते हैं, जिसे हम कर्म कारक कहते हैं, ऑब्जेक्ट के लिए कहा जाता है, उसमें बदला जाता है। अब ये चीज क्या है इसको थोड़ा समझो। देखो, ये प्रोनाउंस क्या होते हैं, जो भी नाउन की जगह प्रयोग किए जाते हैं वो हमारे प्रोनाउंस होते हैं, जिनमें हम सबसे ज्यादा जो यूज करते हैं प्रोनाउन वो कौन से यूज करते हैं, I, we, you, he, she, it और दे। ये प्रोनाउन हम सबसे ज्यादा यूज करते हैं, इसलिए इनको क्या बोल दिया है, इनको हमने पर्सनल प्रोनाउन कह दिया है। जब आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट करोगे तो फिर से ये जो है प्रोनाउन जो है ये काम आएंगे। अभी इसका जो छोटा रूप है उसको समझेंगे, जब डायरेक्ट इनडायरेक्ट करोगे तब इसका कुछ बड़ा रूप आएगा, कुछ एक्स्ट्रा चीजें जुड़ेंगी, वो समझेंगे। तो अभी समझते हैं कि जैसे मान लो मैं एज अ सब्जेक्ट आपसे बात कर रही हूँ, तब मैं क्या यूज कर रही हूँ, तब मैं आई, वी या फिर जो भी सेकंड पर्सन है उसके लिए यू, थर्ड पर्सन जो है जो हमने समझे थे थर्ड पर्सन के लिए यूज कर रहे हैं ही, शी, इट, दे। इन सभी को हम कैसे यूज करते हैं, जब हम खुद क्या होते हैं, सब्जेक्ट होते हैं। लेकिन जब बात आ जाती है कि सब्जेक्ट को हम उठा के जब एज अ ऑब्जेक्ट लेके जाते हैं पीछे, तो हमको क्या वो फिर से सब्जेक्टिव फॉर्म में लिखना होगा। जैसे वहां पे आई लिखा था, आई राइट अ लेटर, तो क्या आई को मैं फिर से ऑब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट में जो भी आई है वो मेरा क्या है, सब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो अब उसको मैंने ऑब्जेक्ट बना दिया है। जब ऑब्जेक्ट बना दिया है तो केस भी कौन सा लगाएंगे, ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे। तो क्या होती है लिस्ट, इसको समझते हैं। तो देखिए आपके सामने एक लिस्ट दे रखी है। पहली चीज जो दे रखी है वो है नॉमिनेटिव केस, दूसरी चीज है वो कौन सी है, ऑब्जेक्टिव केस। नॉमिनेटिव केस जिसको हम कहते हैं कर्ता कारक, जिसमें जो भी काम करने वाला है वो हमारा सब्जेक्ट है। यहाँ आप देखोगे तो यहाँ आई जो है वो एक सब्जेक्ट का काम करेगा, यू भी क्या होता है, सब्जेक्ट है, वी सब्जेक्ट है, शी सब्जेक्ट है, दे सब्जेक्ट है, इट सब्जेक्ट है, हु सब्जेक्ट है एंड ही सब्जेक्ट है। ये सभी क्या कब काम आ रहे होंगे नॉमिनेटिव केस में, जब आप क्या कर रहे हो, एक सब्जेक्ट की तरह काम कर रहे हो। लेकिन जैसे ही हम Passive Voice बनाते हैं तो हमारा जो सब्जेक्ट होता है वो उठ के चला जाता है एजेंट की तरह और पीछे बन जाता है ऑब्जेक्ट में। तो जब आप इसको ऑब्जेक्ट बनाओगे तो आप इसका क्या लोगे, इसका ऑब्जेक्टिव केस लोगे। तो क्या हो जाएगा, आई का बन जाएगा मी, ये हो जाएगा इसका ऑब्जेक्टिव केस। यू का ऑलवेज यू रहता है, वी का क्या बन जाता है, अस, शी का हो जाता है हर, दे का हो जाता है दैम, इट का इट ही रहता है, हु का बन जाता है हुम और ही का बन जाता है हिम। तो ये लिस्ट आपको देखनी है कि आई के साथ हम मी को लगाते हैं, यू के साथ यू रहता है, वी के साथ हम अस, शी के साथ हर, दे के साथ दैम, इट के साथ इट, हु के साथ हुम और ही के साथ हिम लगाते हैं। तो जब भी आपका सब्जेक्ट अगर प्रोनाउन में होगा, मान लो अगर किसी का नाम होता है तब तो कुछ ही नहीं करना है, सीधा नाम लगाना है, बाय लगा के नाम लगा देना है, क्योंकि नाम को चेंज नहीं करते। लेकिन अगर इन प्रोनाउंस में से कोई चीज है एज अ सब्जेक्ट, तो आपको जब उसे एज अ ऑब्जेक्ट बनाना है, जब आप उसको एज अ ऑब्जेक्ट लेंगे तो आप उसका सब्जेक्टिव केस नहीं लेंगे, आप उसका ऑब्जेक्टिव केस लेंगे, जो इनमें से कोई भी हो सकता है। जैसे अभी अभी हमने देखा था आई, तो आई का हमने क्या कर दिया था, मी बना दिया था। तो हमने अभी जो सेंटेंस देखा था आई राइट अ लेटर, उस आई राइट अ लेटर में हमने जब उसका पैसिव बनाया था तो हमने क्या लिखा था, a letter is written by, फिर क्या लगाया था, मी, क्योंकि आई जो था वो क्या बन गया था, आई जो सब्जेक्टिव केस था वो उसका बन गया था ऑब्जेक्टिव केस। ठीक है, चलिए आप ये देख रहे होंगे मेरी मेहंदी, तो हमारे राजस्थान में जो ट्वेंटी फिफ्थ को तीज सेलिब्रेट हुई थी तो उसमें मैंने ये मेहंदी लगाई थी। ठीक है, तो चलते हैं, बढ़ते हैं आगे। अब आगे देखिए क्या है आगे, अब हमारा रूल नंबर सिक्स है, ज़्यादा तो नहीं हो गया ना, एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं अब तक जितने भी देखे। पहला हमने रूल देखा था कि हमें क्या करना है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसको हम हीरो बना देंगे कि भैया आप जो हैं पहले आइए, बहुत हो गया सब्जेक्ट का काम, सब्जेक्ट ने बहुत अपनी फुटेज ले ली, अब हम देने वाले हैं ऑब्जेक्ट को फुटेज, तो ऑब्जेक्ट को पहले लेके आना है। दूसरा काम क्या करना है, दूसरा काम करना है Passive Voice में ऑलवेज हम Verb की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। ठीक है, थर्ड फॉर्म यूज करनी है। ठीक है, दूसरे के बाद तीसरा रूल क्या है, तीसरा रूल उसमें कहा गया था कि जैसे भी आप Verb है वैसा ही आपको रूल लगाना है। अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आपको Verb भी क्या लगानी है, सिंगुलर लगानी है। अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो Verb भी कैसे लगानी है, प्लूरल लगानी है। फोर्थ रूल हमने देखा था कि आपको जो भी आपने सब्जेक्ट है उसके साथ आपको क्या लगाना है, बाय लगाना है, ठीक है। और नेक्स्ट हमने देखा था कि जहां भी आपका सब्जेक्ट है उसको आप जैसे एज अ एजेंट बनाते हो तब आपको क्या करना है, जो सब्जेक्टिव केस है उसको आपको ऑब्जेक्टिव केस लेना है। अगर आपका सब्जेक्ट क्या है, प्रोनाउंस में से है, अगर मान लो आपका सब्जेक्ट ही अगर कोई चीज होती है जैसे बुक हो गया या फिर रूम हो गया, हाउस हो गया, पेन हो गया, तो आप इसका तो कुछ नहीं करोगे, आप इसको एज इट इज पीछे लिख देंगे। लेकिन अगर आपके सब्जेक्ट क्या है, प्रोनाउन है, तो उन प्रोनाउन में अगर आपको चेंज करना होगा तो जो मेन प्रोनाउन यही है, इन प्रोनाउन को अगर हमें चेंज करना होगा तो हम इसका ऑब्जेक्टिव केस लेंगे, क्योंकि अभी हम इसका कैसा यूज कर रहे हैं, हम इसको एज अ ऑब्जेक्ट ले रहे हैं तो ऑब्जेक्टिव केस लेंगे, ठीक है। अब आती है सिक्स्थ रूल की बारी कि सिक्स्थ रूल क्या कहता है। सिक्स्थ रूल कह रहे हैं कि ट्रांजिटिव Verb ही पैसिव बनाता है, जैसे sleep, sit, stand, go, laugh etcetera का पैसिव नहीं बनता है, लेकिन इनट्रांजिटिव Verb के साथ अगर कोई प्रेपोजिशन लगाया गया हो तो उस स्थिति में इनको भी पैसिव बनाया जा सकता है। ये चीज क्या है, खिचड़ी बन गई, थोड़ा सा समझते हैं इसको। देखो पहली चीज क्या कह रही है कि ट्रांजिटिव Verb, हमने पढ़ा था जब हम Verb कर रहे थे कि ट्रांजिटिव Verb क्या होती है, ऐसी ऐसा जो भी काम जिसमें हमारे द्वारा जो काम किया जा रहा है उसका प्रभाव किस पे पड़ रहा होता है, किसी ऑब्जेक्ट पे पड़ रहा होता है, तो वो चीज होती है हमारी ट्रांजिटिव Verb. यानी जो भी काम कर रहे हो उसका प्रभाव जिस पे पड़ रहा है वो होता है हमारा ट्रांजिटिव, क्योंकि उसके लिए क्या चाहिए होता है, ऑब्जेक्ट। तो सेम बात यही है, क्योंकि यहाँ पे पैसिव के लिए सबसे पहली नीड क्या चाहिए, सबसे पहले नीड चाहिए हमको ऑब्जेक्ट होना चाहिए। तो ऑब्जेक्ट होगा तभी आप उसको एज अ सब्जेक्ट बना के लाओगे, तभी उसका पैसिव बनेगा। तो अगर ऑब्जेक्ट होगा ही नहीं, जबकि वो वो ऑब्जेक्ट नहीं होता है, कहाँ नहीं होता है, इनट्रांजिटिव Verb में हमारे पास ऑब्जेक्ट नहीं होता है। और इनट्रांजिटिव Verb में ऐसी कुछ Verb जो है वो कौन कौन सी है, देखो sleep, sit, stand, go, laugh, ये सारी चीजें क्या होती है, ये होती है हमारी इनट्रांजिटिव Verb. लेकिन इनके साथ क्या कहा गया है, इनके साथ कहा गया है कि अगर इनट्रांजिटिव Verb जो हैं इनके साथ अगर आप कोई प्रेपोजिशन लगा दो, प्रेपोजिशन लगा के इनको अगर यूज करोगे तब क्या होगा, तब इनका क्या बन सकता है, पैसिव बन सकता है। यानी कि ट्रांजिटिव Verb होंगी तब तो बनेगा ही बनेगा कि ट्रांजिटिव Verb है, यानी कि काम कैसे पता चलेगा ट्रांजिटिव Verb, हमें पता है, हमें देखना होता है कि हमारे काम का प्रभाव किस पे पड़ रहा है, ऑब्जेक्ट पे पड़ रहा है। ऑब्जेक्ट निकालना भी हमने सीखा था। तो जब हम ऑब्जेक्ट पे प्रभाव पड़ रहा है कैसे क्वेश्चन करके बोलते हैं, और अगर क्वेश्चन पे हमें हमारा ऑब्जेक्ट मिल रहा है जो भी हम काम कर रहे हैं, तब तो वो हो गई इंट्रांजिटिव, सॉरी वो हो गई ट्रांजिटिव Verb. तो ट्रांजिटिव Verb है, ऑब्जेक्ट है, तो उसमें पैसिव बनने में दिक्कत नहीं है, ऑब्जेक्ट को हम लेके उठा के आगे लगा देंगे। लेकिन दिक्कत कहाँ आएगी, दिक्कत आएगी जब इनट्रांजिटिव Verb हो। अगर इनट्रांजिटिव Verb होती है और उसके काम का प्रभाव किसी पे नहीं पड़ रहा है तो उसका पैसिव बनेगा ही नहीं, क्योंकि उसके लिए क्या चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए, और ऑब्जेक्ट होगा नहीं। लेकिन अगर जो भी इनट्रांजिटिव Verb है या इसके अलावा भी बहुत सी होती हैं, अगर उनके साथ प्रेपोजिशन लगी हो, प्रेपोजिशन हमें पता है क्या होती है, एट, ऑन, इट, इनमें से कोई भी बहुत सी और भी जितनी भी हैं इनके साथ अगर आपकी कोई Verb यूज हो रही है तब आप उसका पैसिव बना सकते हैं। कैसे, एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पे एक्टिव दे रखा है, यहाँ पैसिव दे रखा है। एक्टिव में लिखा है दे लाफ्ड, वे हंसे। अब यहाँ पे अगर आप इसका पैसिव बनाने पे भी आओगे तो भी नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? देखो they laughed, they laughed what, they laughed whom, तो आपको आंसर नहीं मिल रहा है, यानी कि ऑब्जेक्ट आ ही नहीं रहा है। अब ऑब्जेक्ट नहीं आ रहा है तो पैसिव कैसे बनेगा? नहीं बनेगा। तो यहाँ लिखा गया नो पैसिव, कोई पैसिव नहीं बनेगा। लेकिन दूसरा केस जो यहाँ पे कहा था कि प्रेपोजिशन लगाकर अगर लगाओगे तो ट्रांजिटिव से, जो इनट्रांजिटिव Verb है उनसे हम पैसिव बना सकते हैं। जैसे इसी को हमने प्रेपोजिशन लगा के देखो कैसे यूज किया है, they laughed at the teacher, वे किस पे हंसे? टीचर पे हंसे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको देखना है कि यहाँ प्रेपोजिशन यूज हुई है, कैसे यूज हुई है? लाफ्ड एट, ये प्रेपोजिशन यूज हुई है। जब ये प्रेपोजिशन यूज हो गई, अब हम इसका क्या बना सकते हैं? अब इसका हम बना सकते हैं हमारा Passive Voice. कैसे बनेगा? ये है हमारा द टीचर जो है वो हमारा ऑब्जेक्ट है, उसको लगा देंगे हम as a subject. The teacher was laughed at by them. देखो अभी अभी हमने देखा था दे क्या है, एक हमारा सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट को अगर हम एज अ ऑब्जेक्ट ले रहे हैं तो हमें इसका क्या लेना होगा, ऑब्जेक्टिव केस लेना होगा। तो दे का हमने क्या देखा था, देम, तो दे का हो जाएगा देम। आपको लिस्ट एक दो बार देखोगे आपको अच्छे से याद हो जाएगी, बाद हो सकता है बहुत से बच्चों को याद भी होगी। तो ये बहुत छोटी सी चीज़ है, इसको अगर समझ लोगे तो आगे जब आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट करोगे तो और इजी रहेगा आपको समझने में। तो बहुत छोटी सी लिस्ट है, आप इसको एक दो बार देखोगे आपको याद हो जाएगा कि किसमें क्या करना होता है। नहीं तो इतने सारे सेंटेंसेस करेंगे हम, इतनी प्रैक्टिस करेंगे कि आपको वैसे ही याद हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमने क्या समझ लिया कि जब भी हमारे पास ट्रांजिटिव Verb होगी तो उसका तो बनेगा ही, इनट्रांजिटिव Verb में अगर प्रेपोजिशंस यूज होती है तब आप उसका क्या बना सकते हो, पैसिव बना सकते हो। ये था हमारा रूल नंबर सिक्स। अब रूल नंबर सेवन क्या है, रूल नंबर सेवन को देखते हैं। रूल नंबर सेवन कहता है कि Passive Voice बनाते समय Verb का टेंस के अनुसार परिवर्तन निम्न प्रकार से होता है। अब सबसे बड़ा और सबसे मेन काम आ गया टेंस के हिसाब से कि टेंस कैसे चेंज हो रहा है। ये मैंने इज लगा रही हूँ, कभी आर लग रहा है, कभी वॉज लग रहा है, वो क्या चीज़ें हैं उनको समझने वाले हैं। तो मैं आपके सामने एक लिस्ट दिखाऊंगी, उस लिस्ट को समझेंगे, जिनको टेंस अच्छे से आते होंगे वो इस चीज़ को बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी समझ जाएंगे। मैं एक Verb उठाऊंगी, उस Verb को ही क्या करती जाऊंगी, चेंज करती जाऊंगी अकॉर्डिंग टू टेंस। तो देखिए यहाँ पर हमारे सामने एक लिस्ट है, इसको समझना शुरू करते हैं। पहले वाले सेक्शन में हमने टेंस को दिया है, दूसरा सेक्शन हमारा Verb है जो किसको शो कर रहा है, Active Voice को, और तीसरा जो है वो किसको यूज कर रहा है, Passive Voice को। आप एक बार इसको देख लीजिए, मैं थोड़ा सा साइड हो जाती हूँ। अगर आपको स्क्रीनशॉट भी लेना है तो भी ले लीजिए, जिससे आपको जब भी आप Passive Voice करेंगे तो आपको ईजी रहेगा, ठीक है। आप एक बार देख लीजिए।
हम्म चलिए अब देखो इसको किस तरह से चेंज किया है, क्या रूल्स अप्लाई हुए हैं वो देखते हैं। सबसे पहली बात करते हैं जो हमारे टेंस में सबसे पहले आता है वो आता है हमारा प्रेजेंट टेंस। तो प्रेजेंट टेंस में हम सिंपल प्रेजेंट जो है उसको देखते हैं। सिंपल प्रेजेंट में हम क्या करते हैं, पहले हमारे टेंस की अंडरस्टैंडिंग बिठाओ कि सिंपल प्रेजेंट में हम क्या करते थे, हम करते थे Verb के साथ या तो एस या ई एस लगाते थे, ठीक है, या डू या डज लगाते थे, ठीक है, यही करते थे। वही चीज़ यहाँ पर है। आपको क्या करना है, प्रेजेंट सिंपल में मैंने एक राइट जो है उसको लिया है। अभी तक हम जो आई राइट और लेटर लिख रहे थे हम उसी को चेंज करना सीख रहे हैं, ठीक है। तो राइट जो है उसको हमने ले लिया। अब राइट के साथ आप Verb कैसे लगाओगे, या तो आपका सब्जेक्ट अगर आई या वी होगा तब हम क्या लगाते हैं, अगर प्लूरल होता है तब हम क्या लगाते हैं, हम उसके साथ Verb को मेन ही रहने देते हैं, क्योंकि जितनी भी Verb होती है वो अपने प्लूरल में होती है। तो या तो राइट होगा या फिर अगर आपका सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तब हम उसके साथ क्या लगाते हैं, राइट्स, ठीक है। सिंपल में ऐसा करते हैं, जब हम सिंपल का एक्टिव का जब पैसिव बनाते हैं तो करना क्या है, एक चीज तो सब में कॉमन है, वो कॉमन क्या है, Verb की थर्ड फॉर्म। ये हर किसी के लिए कॉमन है, कहीं भी जाओ, किधर भी जाओ, कोई से भी टेंस में जाओ, सब जगह रिटर्न ही लगाना है। तो ये सबसे बड़ी टेंशन जो है Passive Voice में ये खत्म हो जाती है कि कब Verb के साथ आईएनजी लगाना है, ये लगाना है, वो लगाना है, कुछ नहीं, आपको Verb की थर्ड फॉर्म लगानी है। बाकी चीजें क्या देखनी है वो देखो। राइट और राइट्स दे रखा है। अब इसका जब पैसिव बनाते हैं तो उसका पैसिव बनाते समय में क्या करना है, जो कंटिन्यूअस जो होता है, कंटिन्यूअस जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस है उसकी सिर्फ क्या उठानी है, हेल्पिंग Verb उठानी है। और उसकी हेल्पिंग Verb कौन कौन सी है, is am are, that's it. Is am are में से कोई भी चीज लेनी है। अब वो आपको देखना है कि हमारा सब्जेक्ट कैसा है, इतने आप होशियार हो, आपको सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि सिंगुलर कौन से होते हैं, प्लूरल कौन से होते हैं। और आई के साथ हमेशा हम क्या लगाते हैं, एम लगाते हैं। तो आपको आपके सब्जेक्ट के अनुसार क्या लगानी होगी, इज एम आर। यानी पहला क्या रूल है, पहला टेंस जो है सिंपल प्रेजेंट, उसमें हमें क्या करना होता है, उसमें हमें इज एम आर लेना होता है, ठीक है। हेल्पिंग Verb क्या लेनी होती है, इज एम आर। पहचान कैसे करोगे, आपके सामने Active Voice में कुछ इस तरह से दे रखा होगा, जैसे हमने देखा था आई राइट अ लेटर लिखा था, तो वहां पे हमने क्या लिया था, वहां पे हमने Verb की फॉर्म ली थी कोई, और उसको हमने चेंज किया था किसमें से, इन्हीं में से कुछ चेंज किया था। तो आपको पहले सेंटेंस देखना होगा Active Voice का कि मेरा Active Voice का जो सेंटेंस है वो कैसा है, जैसा सेंटेंस है उसी के अकॉर्डिंग हमको चेंज करना होगा। तो राइट और सिंपल होगा तो हमें इज एम आर हमारी हेल्पिंग Verb लेनी होगी। प्रेजेंट सिंपल के बाद हम बात करते हैं किसकी, हमारे पास्ट की, जो सिंपल पास्ट है। तो सिंपल पास्ट में देखो क्या है, सिंपल पास्ट में हम एक ही रूल अप्लाई करते थे कि Verb की सेकंड फॉर्म लगाते थे, और यही एक यही एक ऐसा टेंस होता था जहां पर हम Verb की सेकंड फॉर्म लेते थे, बाकी किसी भी टेंस में कहीं भी हम Verb की सेकंड फॉर्म नहीं लेते थे। दूसरा यहाँ पे हम डिड यूज करते थे, तो दो चीजें हो गई पहचान के लिए, या तो क्या होगा Verb की सेकंड फॉर्म होगी या फिर क्या होगा डिड होगा। तो इस तरह से आप पहचान सकते हो। तो यहाँ पे क्या है, राइट की सेकंड फॉर्म क्या है, रोट। जब प्रेजेंट सिंपल की बात कर रहे थे, सिंपल की बात कर रहे थे तब हमने यहाँ पे किसकी प्रेजेंट कंटिन्यूअस की हेल्पिंग Verb ली थी। सेम यहाँ पे अगर पास्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, पास्ट कंटिन्यूअस की ही क्या लेंगे, हेल्पिंग Verb लेंगे, और वो क्या होती है, वॉज वर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सिंपल फ्यूचर। सिंपल फ्यूचर जहां फ्यूचर की बात होती है वहां पे हम विल और शैल लेते थे और Verb की जो भी फर्स्ट फॉर्म होती थी उसको लेते थे। तो विल और शैल ले लेंगे और राइट के साथ लिखते हैं। इसको अगर चेंज करोगे तो इसको भी कैसे चेंज करोगे, इसके भी कंटिन्यूअस में चेंज कर दोगे। फ्यूचर का जो कंटिन्यूअस होगा उसमें चेंज कर देंगे। और फ्यूचर के कंटिन्यूअस में हम क्या लगाते थे, उसमें हम हेल्पिंग Verb लगाते थे शैल बी या फिर विल बी। तो आपको शैल बी या विल बी लेना है। तीन रूल आई थिंक आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर प्रेजेंट सिंपल है तो उसको क्या चेंज करना है, उसको चेंज करना है हमारे प्रेजेंट कंटिन्यूअस की हेल्पिंग Verb लगा के। बाकी Verb की थर्ड फॉर्म ही लगनी है, उसमें तो कोई चेंज ही नहीं है, सिर्फ हमको हेल्पिंग Verb लेनी है कि हेल्पिंग Verb से हमें पता चलेगा कि हमें किसे चेंज करना है Passive Voice में। नेक्स्ट है पास्ट की बात कर रहे थे, पास्ट सिंपल की, तो उसको पास्ट कंटिन्यूअस की किससे, हेल्पिंग Verb से ले लेंगे। तो पास्ट कंटिन्यूअस की हेल्पिंग Verb कौन सी होती है, वॉज वर होती है, वो ले लेंगे। फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर में हम लेते थे विल शैल, उसको अगर चेंज करेंगे तो क्या बन जाएगा, will be and shall be, ठीक है, बाकी Verb की थर्ड फॉर्म। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कौन से, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। प्रेजेंट सिंपल के बाद हमारा आता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। उस प्रेजेंट कंटिन्यूअस में क्या करना है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में आपको दे रखा होता है इज एम आर और Verb के साथ आईएनजी लगा होता है जब हम Active Voice करते हैं। जो मैंने पहले पहले एग्जांपल दिया था कि मैं एप्पल खा रही हूँ, वहां मैंने क्या किया था, वहां मैंने बताया था कि मैं एप्पल खा रही हूँ, प्रेजेंट की बात हो रही थी, मैं प्रेजेंट में खा रही हूँ, तो मैंने कंटिन्यूअस को लिया था और वहां पे मैंने आईएनजी लगाया था, ईटिंग लिखा था। तो इसी तरह से इज एम आर लगाना होता है और राइटिंग या जो भी आप Verb है उसके साथ आईएनजी लगाते हो। इसका जब पैसिव बनाओगे तो करना कुछ नहीं है, Verb तो यही लेनी है इज एम आर में से, लेकिन जो आपके Verb में जो आईएनजी जुड़ा हुआ है ना उसको बाहर निकालना है। क्यों? क्योंकि उसके साथ हमको Verb की कौन सी फॉर्म लगानी है, थर्ड फॉर्म लगानी है। तो थर्ड फॉर्म लगाने के लिए हमको आईएनजी को बाहर निकालना होगा। अब अगर आईएनजी को बाहर निकालोगे तो वो कहेगा भाई मैं कहाँ जाऊँ, तो उसको जोड़ने के लिए हम क्या लगा देते हैं, उसके साथ हम लगा देते हैं बीइंग, यानी कोई भी काम हो रहा है उसको भी तो दिखाना है ना हमें, तरीका वही रखना है, हमको जो बात हम कह रहे हैं उसका तरीका वही रखना है। तो तरीका वही रखने के लिए हमें चीज़ों को छेड़ना नहीं है, सिर्फ हमें हमारे जो बोलने का है, जिस पे प्रभाव पड़ रहा है, जो बोलने वाला है उसको हम चेंज कर देते हैं कि काम का प्रभाव अब किस पे पड़ रहा होगा, सब्जेक्ट पे पड़ रहा होगा। जब हम पैसिव की बात करते हैं तो हम लगा देंगे बीइंग। क्या करना है, Verb में जो आईएनजी लगा है उसको निकालना है और बीइंग लगा देना। बाकी इज एम आर तो देखो यहाँ पे और यहाँ पे सेम ही है, सिर्फ अगर कंटिन्यूस होगा तो आप पहचानोगे कैसे, Verb के साथ क्या लगा होगा, आईएनजी लगा होगा, जबकि यहाँ पे नहीं लिखा है। तो आईएनजी लगा है तो मैं हमें क्या लगा देना है, इसमें से आईएनजी निकाल के बीइंग लगा दोगे, बाकी राइट का क्या हो जाएगा, रिटर्न। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ऐसा ही सेम कुछ होगा कहाँ पे, पास्ट कंटिन्यूस में। पास्ट कंटिन्यूस में हम क्या करते हैं, वॉज वर्ड लगाते हैं और Verb के साथ आईएनजी लगाते हैं। तो वॉज वर्ड, अब हमको क्या करना है, वही चीज फॉलो करनी है, इसमें से निकालना है वॉज वर्ड तो था ही, जो राइटिंग है उसमें से भी क्या कर देंगे, इस आईएनजी को निकाल देंगे, लगा देंगे बीइंग और रिटर्न।
वॉज वर वही रहेगा, है ना। सिंपल, बहुत सिंपल है बिल्कुल। सिर्फ आपको टेंस की अगर थोड़ी सी भी अंडरस्टैंडिंग है ना तो आप इसको बिल्कुल अच्छे से कर लोगे, क्योंकि सारा काम ही टेंस का है। जो भी टेंस के रूल जानते होंगे उनको पैसे बनाने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि यहाँ तो बाकी Verb में तो कुछ करना ही नहीं है, बिल्कुल सिंपल सिंपल है, थर्ड फॉर्म लगानी है। ध्यान देना होगा, अगर आपके सामने इस तरह का है तो इज एम आर सिर्फ हेल्पिंग Verb लेनी है, बाकी ठीक है। और यही चीज अगर आपको राइटिंग मिल जाती है, आई एन जी मिल जाता है, तो इसमें से आई एन जी निकाल के सिर्फ क्या लगाना है, बीइंग लगाना है। बाकी सारी चीजें देखो सेम ही है, सेम ऐसा ही पास्ट में भी है सेम। अब पास्ट के बाद देखो, अगर मैं अगर सीक्वेंस में देखें तो हमने पहले इन तीनों के सिंपल देखे थे, फिर हम इनने इन, हमने इन दोनों के क्या देखे थे, पास्ट, इन दोनों के कंटिन्यूस देख लेते। लेकिन यहाँ पर यहाँ पर फ्यूचर कंटिन्यूस नहीं दे रखा है, तो फ्यूचर कंटिन्यूस का क्या नहीं बनता है, Passive Voice फ्यूचर कंटिन्यूस का नहीं बनता है, ठीक है। सिंपल देख लिए, फिर हमने कंटिन्यूस देख लिए। अब कंटिन्यूस के बाद किसको देखनी है, बारी है हमारे परफेक्ट की। टेंथ में हम ऐसे लेते हैं ना, पहले हम सिंपल लेते हैं, फिर कंटिन्यूस लेते हैं, फिर हम लेते हैं परफेक्ट, उसके बाद आता है परफेक्ट कंटिन्यूस। तो अभी हमने जितने भी तीनों टेंस थे उनके हमने सिंपल देख लिए, उनके हमने कंटिन्यूस भी देख लिए, फ्यूचर कंटिन्यूस नहीं बनता है। अब बात आती है परफेक्ट की। तो परफेक्ट में देखो, परफेक्ट में ले रहे हैं सबसे पहले प्रेजेंट परफेक्ट, क्योंकि बात पहले प्रेजेंट की होती है तो प्रेजेंट लेते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट की अगर पिक्चर अपने दिमाग में घुमाओ तो क्या बनती है, हैज हैव लगाते हैं और Verb की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, ठीक है। यही करना है हमको। थर्ड फॉर्म तो यहाँ भी दे रखी है, वहां पे भी थर्ड फॉर्म ही लगानी है। चेंज क्या करना है, ये जो हैज हैव है इसके साथ हम लगा देंगे बीन। क्या लगा देंगे, बीन। कुछ नहीं करना है, हम इसको चेंज अगर देखा जाए इनडायरेक्ट तो हम क्या कर रहे हैं, जो प्रेजेंट परफेक्ट है उसका हम क्या ले रहे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस ले रहे हैं। बस बात क्या है, यहाँ पे आईएनजी लगा होता है कंटिन्यूस, जब हम परफेक्ट कंटिन्यूस की बात करते हैं तो हम वहाँ पे आईएनजी लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या करना है, आपको सिर्फ वहाँ की Verb उठानी है, आईएनजी वाईएनजी कुछ नहीं लेना है। हमेशा हम क्या कर रहे हैं, हमेशा सबकी क्या ले रहे हैं, सिर्फ हेल्पिंग Verb ही ले रहे हैं। तो यहाँ पे भी आपको क्या करना है, हैज हैव के साथ क्या लगा देना है, बीन, बाकी Verb की थर्ड फॉर्म तो है ही सेम। नेक्स्ट देखिए पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट में क्या कर रहे हैं, पास्ट परफेक्ट में भी हम यही कर रहे हैं, हैड रिटर्न दे, दे रखा है। पास्ट में हम क्या लेते हैं, हैड को लेते हैं और Verb की थर्ड फॉर्म लेते हैं। जब इसको चेंज करोगे तो क्या करना है, हैड बीन लगाना है एंड रिटर्न लगाना है, ठीक है, हैड बीन रिटर्न। लास्ट हमारा फाइनल है वो है फ्यूचर परफेक्ट। प्रेजेंट हो गया, पास्ट हो गया, अब ये आ गया फ्यूचर। फ्यूचर में क्या कर रहे हैं, फ्यूचर में हम लेते हैं विल शैल लेते हैं। अगर परफेक्ट की बात करें तो विल शैल के साथ हम क्या लगाते हैं, हैव लगाते हैं। हैव का ही फैमिली चलता है हमेशा, जो भी परफेक्ट है उनमें हम हैव की फैमिली ही लेते हैं, टू हैव की फैमिली लेते हैं। तो यहाँ पे भी हैव ही लेंगे, विल शैल या फिर विल शैल के साथ हम क्या लगाते हैं, हैव और Verb की थर्ड फॉर्म। परफेक्ट में हमेशा हम Verb की थर्ड फॉर्म लेते हैं। चेंज करोगे तो क्या लगा दोगे, बीन लगा दोगे। यहाँ पे भी will shall have been written, तो Verb की थर्ड फॉर्म ऑलवेज लिखनी ही है Passive Voice में। तो ये सिंपल हो गए। अब यहाँ अगर आप नोट करोगे तो यहाँ मैंने कितने कितने टेंस लिए हैं, One two three four five six seven eight, eight sentence, eight tense लिए हैं, जबकि हमारे टेंस कितने होते हैं, ट्वेल्व होते हैं। तो कौन कौन से मिसिंग हो गए, एक तो हमने अभी ही डिस्कस कर लिया जो हमारे पास था हमारे फ्यूचर कंटिन्यूस का लिए, तो फ्यूचर कंटिन्यूस नहीं होगा चेंज। दूसरा कौन सा चेंज नहीं हो रहा, दूसरा हमारा हो रहा है, एक तो जितने भी हमारे परफेक्ट परफेक्ट के हैं वो चेंज नहीं हो रहे हैं, जो भी परफेक्ट कंटिन्यूस है ना वो चेंज नहीं हो रहे, चाहे वो तीनों के फॉर्म हो। देख लो आप, अगर मैं प्रेजेंट की बात करूँ तो मैंने प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस नहीं लिया। क्यों नहीं लिया है, क्योंकि देखो हम हमेशा क्या करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का क्या लेंगे, अगर लेनी होगी तो उसकी हेल्पिंग Verb लेंगे, उसकी हेल्पिंग Verb के साथ कुछ और भी लेना होगा, तो आप नहीं कर पाओगे, चेंज नहीं हो पाएगा। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस को नहीं ले सकते क्योंकि उसके पास जो हेल्पिंग Verb है वो ऑलरेडी हमने यहाँ यूज कर ली है हैव बीन लगा के, तो इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का भी नहीं बनेगा। ऐसे ही पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का भी टेंस नहीं बने, जो उसका भी Passive Voice नहीं बनेगा, और ऐसे ही हमारे फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस का भी नहीं बनेगा। और इससे पहले हमने फ्यूचर कंटिन्यूस देख ही लिया था। ये चार टेंस हो गए थे, अब इन चारों टेंस को ही हमने नहीं लिया। तो सेवेंथ रूल जो है वो यही कह रहा है कि present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous और फ्यूचर कंटिन्यूस का पैसिव नहीं बनता है। ठीक है, ये चार जो टेंस होते हैं इनका नहीं बनता है। बाकी जो हमारे आठ हैं उनको हमने देख लिया। आप एक बार ये जो लिस्ट है इसको अच्छे से देखना, समझना, और नेक्स्ट टाइम जो हम करने वाले हैं, नेक्स्ट हम करने वाले हैं, इन रूल्स को हमने समझ लिया, बहुत अच्छे से समझ लिया। करना क्या है आपको, करना ये है, छोटा सा होमवर्क है, ये जितने भी रूल्स हैं इनको अच्छे से समझो, अपने माइंड में एक पिक्चर बना लो कि ये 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 चीज़ चेंज करनी है। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमारे ऑब्जेक्ट को लेके आना है एज अ सब्जेक्ट। दूसरा क्या करना है, यहाँ पे Verb की हमेशा क्या लगती है, थर्ड फॉर्म लगती है। सब्जेक्ट को जब हम पीछे लेके आएंगे एज अ ऑब्जेक्ट तो हमें क्या लगाना होगा, उसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म लगाना होगा, जब अगर वो किस में हो, हमारे प्रोनाउंस में से कुछ हो। और सब्जेक्ट से पहले हमें क्या लगाना होता है, बाय लगाना होता है। यहाँ पे ट्रांजिटिव Verb के बारे में भी मैंने कंसेप्ट किया था, वो इसलिए किया था क्योंकि अभी हम जब जब भी हम प्रैक्टिस करेंगे तब हम देखेंगे कि कुछ ऐसी Verb होंगी जहाँ पे पैसिव नहीं बन रहा होगा या उनके साथ हम क्या लगा के प्रेपोजिशन लगा के हम यूज कर रहे होंगे, तो ये क्लियर हो गया। उसके बाद टेंस को देखा था कि टेंस के अकॉर्डिंग हम कैसे कैसे अपने रूल्स को लगाते हैं, तो टेंस जो है उनको अच्छे से समझ के आना, ऑब्जेक्टिव फॉर्म कैसे यूज होते हैं उनको भी देखना। और हम नेक्स्ट क्लास में जो हम करने वाले हैं इसकी प्रैक्टिस करने वाले हैं, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारे सेंटेंसेस करेंगे, Examples करेंगे। कुछ सेंटेंसेस मैं आपको दूंगी, आप उनको वीडियो पॉज करके प्रैक्टिस करके देखिएगा। अगर आपकी ये चीज़ें सारी सही होती हैं तो Passive Voice का आप एक पड़ाव जो है वो पूरा कर लोगे। फिर हम आगे बढ़ेंगे स्पेशल रूल की तरफ। ठीक है, तो आज की क्लास आपको कैसी लगी आप कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जितने भी बच्चे हैं, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, उन सभी के साथ Share कीजिएगा, क्योंकि Passive Voice को इस तरह से हिंदी में अभी तक मैंने नहीं देखा कि किसी ने पढ़ाया है। तो आप इसको इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग वे में पढ़ो, समझो, खुद भी पढ़ो और इतना अच्छे से Passive Voice मैं आपको करा दूंगी कि आप किसी और को भी पढ़ा सकते हो कि Passive Voice नहीं आते, आज अब मैं पढ़ाता हूँ, मेरे को बहुत अच्छे से पढ़ाना आता है, या कोई गर्ल है कि मैं पढ़ाती हूँ, तो आप इतना अच्छा पढ़ा दोगे या इतना अच्छा पढ़ लोगे, इतना अच्छा समझ लोगे कि जब मैं बोर्ड पे लिख रही होंगी ना, तो अगर मेरी हल्की सी मिस्टेक भी हो रही होगी तो आप पहचान लोगे मैम ने ये चीज़ जो है सही नहीं की है। तो इतनी अच्छी आपकी होनी चाहिए किसी भी चीज़ में समझ कि आप सामने वाले की गलती भी पकड़ सको कि हाँ ये चीज़ है जो गलत हो गई थी। तो वो तभी होगा जब आपको अच्छे से उस चीज़ का ज्ञान होगा। तो अच्छे से समझो, जो भी पढ़ रहे हो उसको देखो कि हम उसको कितना अच्छे से कर पाते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, लाइक कीजिएगा, Share कीजिएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बहुत सारे सेंटेंसेस के साथ, उनकी प्रैक्टिस करेंगे। जो आज हमने रूल्स देखे हैं उसका मैच खेलने का जो बारी है वो नेक्स्ट क्लास में, तो मैच खेलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। आज रूल समझ लो, ये जो गेम है Passive Voice का, इसको अच्छे से समझो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, tata, bye bye, take care.